हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरी Choti Si Rasoi में स्वागत है। मेरा नाम शर्मिला है और आज मैं आपको भिंडी की मसालेदार रेसिपी बताने जा रही हूँ, जो बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसके साथ मैं एक ट्रिक भी दूंगी जिससे भिंडी हमारी चिपचिपी नहीं बनेगी और एक दूसरा ट्रिक दूंगी जिससे इसमें एक सोनापन आएगा, वो वीडियो के साथ में बताऊंगी। इसमें लगने वाली सभी चीज़ों का लिस्ट मैं आगे लिखते जाऊंगी, इसलिए मेरे वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अब चलिए बनाते हैं भिंडी की सब्जी।
तो दोस्तों, यहाँ मैंने आधा किलो भिंडी लिया है। इसे धो के आप किसी कॉटन के कपड़े से इसे अच्छे से पोंछ लीजिए। उसके बाद आप इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लीजिए। मेरी यहाँ बड़ी भिंडी थी तो मैंने दो से तीन टुकड़ा किया है। आप ज-, आप चाहिए छोटी रहेगी तो आप दो टुकड़ा कीजिए और इस तरीके से आप काट लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी। इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। इसके चिपचिपाहट को कम करने के लिए हम इस पे एक कोटिंग बनाएंगे जिससे कि इसकी चिपचिपाहट कम हो जाए। इसके लिए मैंने आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया है। इससे बहुत ही अच्छा भिंडी में क्रिस्पी हो जाएगा, क्रिस्पीपन आएगा और वो ब-, एक लेयर बन जाएगी जिससे कि तेल में जाने के बाद ये चिपकेगी नहीं। तो आप इसे ज़रूर करें इस सब्जी में बनाने के लिए। आप देख सकते हैं, आप इस तरीके से मिला लीजिए और इसमें आप नमक बिल्कुल भी नहीं डालें, क्योंकि अगर आप नमक डालिएगा तो ये भिंडी अपना पानी छोड़ने लगेगा जिससे कि वो ख़राब हो जाएगी। तो आप इसी तरीके से इसका एक लेयर तैयार कीजिए। आप देख सकते हैं मैंने इसे मिला लिया है। अब इसे हम साइड में रख दोस्तों, अब हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। उसके लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, तीन से चार कलियां लहसुन की ली है और इसे हम बारीक चॉप कर लेंगे। आप किसी भी चीज़ से चॉप कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कितना बारीक चॉप हुआ है। और टमाटर को हम पीस लेंगे और यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है एक चम्मच। तो दोस्तों, अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें पाँच से छः चम्मच बड़े तेल डालेंगे और उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसे गर्म करने के बाद आप उसमें भिंडी डाल दीजिए जो हमने, अ, कोटेड करके रखा था, कोट करके रखा था, आप उसे डाल दीजिए। और उस बनने में दो से तीन बार इसे डालना पड़ेगा, तब जाके हमारा पूरा bhindi fry होगा। इसमें मैंने पूरा भिंडी नहीं डाला है, कम डाला है। आप देख सकते हैं। इसे अच्छे से, अ, मिक्स करते हुए अच्छे से इसे सेलो फ्राई कर लीजिए। आप देख रहे हैं ये सारा प्रोसेस आप मीडियम फ्लेम पे भी कर सकते हैं, हाई फ्लेम पे भी कर सकते हैं, क्योंकि इसे टाइम लगता है। भिंडी इतनी आसानी से, अ, लाल नहीं होता, अपना कलर नहीं चेंज करता। तो आप देख सकते हैं इसे कंटिन्यू आप चलाते रहें, स्टर करते रहें, जिससे कि भिंडी हमारा जले नहीं। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा और क्रिस्पी, अ, भिंडी बन के तैयार हुआ है। इसे, अ, बाकी के भिंडी को भी हम इसी तरीके से सेलो फ्राई कर लेंगे।
हमने सारी भिंडी को फ्राई करके निकाल लिया है, सेलो फ्राई करके निकाल लिया है। अब जो तेल बचा हुआ था आप देख रहे हैं, हम उसी तेल में बाकी की ग्रेवी तैयार करेंगे, अलग से तेल नहीं लेंगे। अब उसमें मैं एक तेज पत्ता डालूँगी, उसमें एक से दो लाल मिर्च, आप देख रहे हैं मैंने एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया है और इसमें Panch phoran डाला है मैंने। भिंडी में Panch phoran का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप इस तरीके से ज़रूर डालें। इसमें कलौंजी, मेथी सब है, तो घर में ही मिक्स करके बना लीजिए और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा भुनने के बाद आप इसमें कटे हुए प्याज डाल दीजिए, जो हमने बारीक काट के रखा था, आप उसे डाल दीजिए। और इसका एक सीक्रेट है, आगे जाके मैं बताऊंगी कि इसमें मैंने एक और चीज़ ऐड किया है जिससे कि ये भिंडी में बहुत ही अच्छा सोनापन आता है, जो आपको पता ही है सोनापन किसे बोलते हैं, वो आ जाएगा। तो मैं आगे जाके बताऊंगी कि वो कैसे आएगा। तो आप देख रहे हैं प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम नमक डाल रहे हैं, थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं क्योंकि हम, हमें ग्रेवी में बाद में डालना है। अभी मैं जस्ट प्याज भर डाल रही हूँ, जितना में हमारा प्याज अच्छे से गल जाए मैं उतना ही डाल रही हूँ। आप इसी तरीके से प्याज को अच्छे से गलने तक पकाएं। आप देख रहे हैं लाल हो रहा है, अच्छे से गल रहा है और ये कम हो जाएगा, थोड़ा हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं प्याज हमारा अच्छे से भुन गया है, गोल्डन हो गया है। अब इसमें हम अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट लेंगे। यहाँ पे मैंने मिर्ची इसके साथ में पीसा था, आप अलग से भी ले सकते हैं। आपको लाल मिर्च ज़्यादा डालना है तो आप डाल सकते हैं, आप तीखा अपने अकॉर्डिंग करें। और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए भुनेंगे जब तक अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। आप देख रहे हैं इसी तरीके से आप भून लीजिए।
तो प्याज जब हमारा भून जाए तब आप इसमें टमाटर डाल दीजिए जो हमने पीस के रखा था, उसे भी आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, एक मिनट तक पकाइए। उसके बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे कलर के लिए। इसमें हम एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल रहे हैं। आप मिर्च अपने हिसाब से रखिए, आप कितना खाते हैं आप उसी हिसाब से डालिए। अब इसमें हम धनिया बड़ा एक चम्मच बड़ा धनिया डालेंगे क्योंकि इसमें धनिया ज़्यादा पड़ता है, इसलिए एक बड़ा चम्मच हम धनिया डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे कलर के लिए। इन सभी को आप अच्छे से मिल मिला लीजिए और अच्छे से इन मसालों को भून लीजिए जब तक कि इसमें अच्छा सूख ना जाए, इसका सारा पानी सूख ना जाए और मसाला अच्छे से भून ना जाए। और यहाँ मैंने एक चम्मच बेसन लिया है जिसे मैंने अच्छे से गोल्डन भून लिया है। इसी से इसमें सोनापन आएगा, एक टेस्ट आएगा जिससे कि सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो आप इसे ज़रूर डालें। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे दो बड़ा चम्मच दही लिया है, मलाई के साथ में। खट्टी दही नहीं है ये, नॉर्मल दही है। आप इसे डालिए और इसे अच्छे से भून लीजिए। बट एक बात का ध्यान रखिएगा, डालने के बाद आप कंटिन्यू इसे फटाफट भूनना है और आप फ्लेम को आप स्लो कर दें जिससे कि ये बहुत जल्दी फटे नहीं।
आप इस तरीके से अच्छे से मिलाइए और इसे अच्छे से पका। इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। अब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल दीजिए और अच्छे से इन सभी को मसा, इन सभी मसालों को पकने तक आप भूनिए। इसे हम बंद करके ढक्कन लगा के भून सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इससे अब आसानी से पक जाएगी। और आप देख सकते हैं मसाला हमारा कितना अच्छा कलर आ गया है, ऊपर से तेल छोड़ने लगा था और चिपका भी नहीं है बिल्कुल भी। हम इसी तरीके से अपने मसाले को तैयार करेंगे और इसमें बेसन डालने के कारण हमारा जो सब्जी है उसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा, उसका जो सोनापन रहता है वो बहुत अच्छा आएगा। अब भिंडी आप देख रहे हैं कितना क्रिस्पी लग रहा है, बहुत ही अच्छा भिंडी हमारा भुना था। आप इन सब भिंडी को इसमें डाल दीजिए भिंडी को और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आप वापस से ढक्कन लगा के दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। आप ये ये वाला प्रोसेस भी हम लो गैस पे ही करें, लो फ्लेम पे करें ताकि नीचे चिपके नहीं। आप देख रहे हैं दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से पकाने के बाद ढक्कन लगा के ये बहुत ही अच्छा हो गया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कीजिए कि आपको कितना ग्रेवी चाहिए, कैसा चाहिए। मुझे यहाँ पे ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ। आप पानी अपने अकॉर्डिंग डालिए कि आपको कैसा खाना है, उसी हिसाब से आप बनाइए। इसकी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे ढक कर अच्छे से पका लीजिए। अब आप देख रहे हैं सब्जी हमारी रेडी हो गई है। कितना अच्छा इसने अपना तेल छोड़ दिया है, साइड से पूरा पूरा तेल इसने छोड़ दिया है। आप इसे मिक्स कीजिए। हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, कसूरी मेथी डालेंगे और बटर डालेंगे। बटर ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे डालें। मुझे पसंद है कच्चा बटर, इसलिए मैं डालती हूँ। तो सब्जी हमारी रेडी हो गई है। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसी से आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलते रहेगा।